नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना new tech easy channel. मैं हूं शंकर, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल new tech easy में। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम सीख रहे थे फोटोशॉप के बारे में और फोटोशॉप के तमाम टूल्स को सीखने के बाद हम सीख रहे थे मेन्यूज़ के बारे में और मेन्यूज़ के तमाम ऑप्शंस में हम ब्लाइंडिंग ऑप्शन का यूज़ तीन चार अध्यायों से देख रहे हैं। और मैंने ब्लाइंडिंग ऑप्शन का पिछले वीडियो में यूज़ बताया था कि आप इमेज की शेडो कैसे, परछाई कैसे तैयार कर सकते हैं और उससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि मेटल इफेक्ट कैसे तैयार कर सकते हैं और उससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि हम इमेज के ऊपर जो ब्लाइंडिंग ऑप्शन का और यूज करके उसके बैकग्राउंड वगैरह को कैसे चेंज कर सकते हैं, इमेज के ऊपर अच्छा इफेक्ट कैसे दे सकते हैं। तो आज का जो ये ऑप्शन ब्लाइंडिंग ऑप्शन का यूज़ बताऊंगा वो मैं बताऊंगा कि आप wedding album वगैरह जब तैयार करते हैं, मैरिज एल्बम वगैरह जब तैयार करते हैं, शादी के एल्बम वगैरह जब आप बनाते हैं, तो उस समय का जो जब हम एडवांस लेवल में जाकर सीखेंगे, एडवांस लेवल में मैं आपको बताऊंगा कि wedding album कैसे तैयार करते हैं, wedding album की इमेज कैसे तैयार करते हैं, उन सब का जो बेसिक है वो आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि उसके बेसिक को आप कैसे मजबूत कर सकते हैं, कैसे स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। तो यहाँ से जैसे आप यदि ये वीडियो देखकर चलते हैं तो जब मैं एडवांस लेवल में आपको wedding album बनाना सिखाऊंगा तो आपको कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होगा और आपको वीडियो प्रैक्टिकल नहीं लगेगा और आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा और आप बहुत ही इजीली wedding album बनाना सीख सीख सकते हैं। लेकिन सबसे पहले ये वीडियो देखिए क्योंकि इसका बेसिक जो है तैयार करता हुआ चल रहा है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप हमारे चैनल new tech easy को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में पास में एक छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा बेल यानी घंटी का आइकन, उसको दबाना ना भूले, जिससे क्या होगा कि दोस्तों आपको हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन यानी सूचना मिलती रहेगी। तो अब क्या करते हैं कि हम इसका ब्लाइंडिंग ऑप्शन का यूज इमेज के ऊपर कैसे wedding album के लिए करते हैं और या फिर जो दिल वगैरह की जो आकृति है वो ब्लाइंडिंग ऑप्शन से हम बनाएंगे, या फिर हार्ट की वगैरह जो दिल हुआ, दिल के अंदर इमेज डालना हुआ, फ्रेम्स वगैरह देना हुआ, एक अच्छी फ्रेम तैयार करना हुआ, बार बार बॉक्सेज हमें उसमें तैयार कर चाहिए होते हैं, दिल की जो आकृति है वो हमें चाहिए होती है। उन आकृतियों को बनाना ही सिंपल नहीं है, बल्कि उनको बनाने के बाद में उसकी थ्री डी व्यू देना, उसको उभारना, उसके अंदर इमेज डालना, इस तरह की आकृतियाँ बनाना बहुत ही मुश्किल होता है। लेकिन बहुत ही आसानी से ब्लाइंडिंग ऑप्शन का यूज करके हम इन्हें बना सकते हैं। और जब हम बेसिक में चलेंगे तो हम फटाफट से वहाँ पर बना लेंगे और बहुत ही एक बार में आप समझ जाओगे और वहाँ पर कंफ्यूज क्रिएट नहीं होगा कि कैसे यार ये आकृति इसने बना दी। तो वहाँ पर मैं बहुत ही फास्टली वर्क करूँगा, तो ये वीडियो जरूर देख कर चले ताकि आपको wedding album बनाने का जो बेसिक है वो तैयार हो जाए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो देखिए सिंपली आपके सामने एक इमेज दिख रही है और इस इमेज को देखिए और इस इमेज के ऊपर थोड़ा सा मैं ब्लाइंडिंग ऑप्शन का नॉर्मल यूज बता देता हूँ, जो भी हम wedding album में भी यूज करते हैं इस तरह का इफेक्ट। सबसे पहले इसको डबल क्लिक करके हम इसको लेयर में कन्वर्ट कर लेंगे। इस तरह से देखिए जीरो वाली लेयर होगी और अब इसको क्या कर देंगे हम ब्लाइंडिंग ऑप्शन का यूज इस पर समझिए, या तो डबल क्लिक करके चले जाइए या फिर ब्लाइंडिंग ऑप्शन वाले क्लिक पर ओके करके चले जाइए। यहाँ पर हम क्या करेंगे, inner shadow पर क्लिक करेंगे। जैसे हम inner shadow पर क्लिक करेंगे हमारे सामने देखिए यहाँ से तो आप इसकी ओपेसिटी वगैरह चेंज कर सकते हो, इसको चेंज करने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन यहाँ से जो है इसकी डिस्टेंस वगैरह आप देख सकते हो इस तरह से, तो इसकी भी जो है हम इस पर इफेक्ट डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा ये, और इफेक्ट्स के लिए थ्री डी व्यू देने के लिए। और इस तरह से देखिए चौक को थोड़ा मेंटेन करके चले, आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि हर एक इमेज पर अलग इफेक्ट डालता है। और यहाँ से जैसे ही आप साइज को देखेंगे तो आपके सामने दिख रही होगी इमेज की जो चारों तरफ से जो है अंधेरा सा जो डार्कन आ गया है वो आ रहा है। और इस तरह का डार्कन जो हम वेडिंग, wedding album में बहुत ज़्यादा यूज लेने वाले हैं। आपने भी देखा होगा इमेज को एक तरफ से ब्लर किया जाता है रेड कलर वगैरह में। देखिए कलर चेंज करके दिखाता हूँ, यहाँ से रेड कलर ले लेते हैं। और अब आप देखिए, देखिए इस तरह की जो डिजाइन्स है वो हमें wedding album वगैरह में चाहिए होगी। इस पर इतना अच्छा सूट नहीं कर रहा, जब हम wedding album बनाएंगे तो इस पर बहुत ही ज़्यादा सूट करने वाला है। और यहाँ से बहुत सारे डिजाइनिंग आप इमेज पर दे सकते हैं। देखिए इस तरह से बहुत सारी डिजाइनिंग इस तरह से हुई, इस तरह से हुई, इस तरह की जो फ्रेमिंग वगैरह की डिजाइन है वो हम यूज करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, ये तो इमेज के ऊपर इफेक्ट हुआ, नॉर्मल इफेक्ट हुआ। और अब हम जो सीखेंगे वो है हार्ट वगैरह की जो आकृतियाँ है, जो स्ट्रक्चर्स वगैरह है वो बनाना सीख लेते हैं और हार्ट में कैसे इमेज डालेंगे। उसके लिए क्या करना होगा, सिंपली आपको क्या करना होगा, कंट्रोल एन प्रेस कीजिए और कंट्रोल एन प्रेस करने के बाद में आपको एंटर पर क्लिक कर देना है और इसको थोड़ा सा साइज को हम बड़ा कर लेते हैं कंट्रोल प्लस की सहायता से। और उसके बाद में हम क्या करेंगे, इस वाले टूल का, जैसे कि टूल्स के ऑप्शन में मैंने बताया भी था कि कस्टम शेप टूल का यूज करके हम बहुत सारी आकृतियां मैंने बना सकते हैं, तो इसका वीडियो नहीं देखा तो आप देख लीजिए क्या इसका यूजेज है। और नीचे प्लेलिस्ट है फोटोशॉप की, वहां पर जाकर आप देख लीजिए। इस तरह से इसमें बहुत सारी आकृतियां हैं और इसमें से एक आकृति आपको हार्ट की मिल जाएगी, यदि नहीं मिलती है तो इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आपको जो है क्या मिल जाएगा, शेप्स की आकृतियाँ वगैरह यहाँ से आपको क्लिक कर लेना है। और जैसे क्लिक करोगे तो अपन पर आपको क्लिक करना है और इस तरह से देखिए और आकृति इसमें जुड़ जाएगी। इस तरह से देखिए बहुत सारी, ये देखिए दिल की ये वाली आकृति है, ये वाली आकृति है, हार्ट की बहुत सारी आकृतियाँ जुड़ जाएगी इसके अंदर। मान लीजिए ये वाली आकृति में लेकर आपको दिखाता हूँ, इस तरह से देखिए इसको थोड़ा सा बड़ा करके चलते हैं और इस तरह से देखिए ये आकृति आपके सामने आ गई। और इसको यहाँ पर रखते हैं और इसको थोड़ा सा बड़ा और कर लेते हैं, कंट्रोल टी प्रेस करके, ट्रांसपेरेंट टूल का यूज करके, और इस तरह से देखिए बड़ा कर लीजिए। उसके बाद में क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है, नीचे लेयर वाले इसको एंटर कर दीजिए, वरना नीचे ऑप्शन मानेगा नहीं। और यहाँ पर जो है ऑप्शन बटन पर क्लिक करना है इस तरह से, और ब्लाइंडिंग ऑप्शन पर आपको चलना है। ब्लाइंडिंग ऑप्शन पर जाना तो पिछले दो तीन अध्याय से आप चल रहे हैं। और इन सभी जो सेटिंग्स है आप एक एक करके टेक्स्ट पर जो है ज़्यादा यूज होती है, टेक्स्ट पर इफेक्ट डालने के लिए, उससे भी बढ़िया जो है हमें इमेज पर डालने के लिए काम आती है, ताकि बहुत ही अच्छे से डाल सकते हो। तो इन सभी सेटिंग्स का मैंने अलग से वीडियो बनाया था टेक्स्ट वाले अध्याय में जब मैं चला था उस समय, और दो, पिछले दो तीन वीडियो से मैं बना रहा हूँ इसकी डिस्टेंस वगैरह चौक वगैरह जो है मैनेज करने के लिए वो मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो उसमें भी आपने देखा होगा, तो आप अच्छे से इसमें भी समझ जाओगे। सिंपली क्या करना होगा, आपको इस इनर वाले inner shadow पर क्लिक करना होगा और यहाँ से इसकी ओपेसिटी आप अपने हिसाब से मैनेज करेंगे।
जैसे आप इसकी ओपेसिटी वगैरह को मैनेज करेंगे, देखिए इस तरह से, तो ओपेसिटी वगैरह को मैनेज करेंगे तो आप देख रहे होंगे इसके ऊपर कोई भी जो है इफेक्ट जो है वर्क नहीं कर रहा है। लेकिन यदि आपका इफेक्ट कोई भी वर्क नहीं कर रहा उसका मतलब है कि जो आपका ब्लाइंड मोड है वो आप नॉर्मल रखिए या फिर और कोई सा मोड रखिए। मैं यही रहने देने वाला हूँ। और उसके बाद में जो इसकी साइज़ वगैरह है वो यहाँ से आप मेंटेन कर सकते हैं। तो आप भी देख रहे होंगे इसके ऊपर जो है कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, इसका क्या कारण हो गया। तो आप यहाँ से क्या करेंगे, इसके मोड को जो है नॉर्मल पर क्लिक करेंगे और नॉर्मल पर क्लिक करते ही देखिए मेरा इफेक्ट काम करने लगेगा, क्योंकि कभी-कभी नहीं करता है तो आपको नॉर्मल कर देना है, वरना जो अदर सिलेक्ट होता है बाय डिफॉल्ट उस पर क्लिक करते रहना है। और देखिए नॉर्मल पर मैंने क्लिक किया तो इस तरह से देखिए आप इसकी जो है ओपेसिटी को मैनेज कर सकते हैं इस तरह से। और मैं जो है यही रहने देने वाला हूँ और इस तरह से। और यहाँ से जो है इसकी साइज़ वगैरह को आप मेंटेन कर सकते हैं इस तरह से। देखिए बहुत ही अच्छी डिजाइनिंग, देखिए थ्री डी व्यू के लिए देखिए इस तरह का दिल हम बनाते हैं, इस तरह का हार्ट हम बनाते हैं। और ज़्यादातर आपने आकृतियों में इस तरह का जो है डिजाइनिंग देखी होगी और अंदर जो है कलर वो क्या देखा होगा आपने, वाइट देखा होगा। और तो चलिए इसके ऊपर एक बार वाइट कलर देख के मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से चौक वगैरह आप मैनेज कर लीजिए और यहाँ से आप बहुत सारी डिजाइनिंग दे सकते हैं। और यहाँ से देखिए इस पर क्लिक करके यहाँ से जो और भी ऐड कर सकते हैं। और तो काउंटर से आप देखिए बहुत सारी डिजाइनिंग देखिए इस तरह से दे सकते हैं। इसको थोड़ा सा मैं साइड में लेकर आपको बताने की कोशिश करता हूँ इस तरह से। और अब देखिए इससे ये काउंटर्स देने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए इस तरह की देखिए बहुत सारी हार्ट की जो है डिजाइनें हम यहाँ से तैयार कर सकते हैं, दिल के लिए डिजाइनें हम बना सकते हैं इस तरह से। देखिए बहुत अच्छी डिजाइन मुझे लग रही है। तो चलिए इस पर मैं रहने देने वाला हूँ और इसको रहने दीजिए। अभी सिंपल पर क्लिक कीजिए और इसके ऊपर एक डिजाइनिंग मैं आपको करके दिखाता हूँ। मान लीजिए ये वाली है और अब आप इसके कलर को जैसे ही मैनेज करेंगे तो आपको क्या करना होगा, सिंपली इस पर जाना है और इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ से जो इसका कलर है वो आप वाइट करके लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छी डिज़ाइन देखिए इस तरह से मिलेगी। और ये इस तरह की डिज़ाइन बहुत ज़्यादा काम में भी आती है, wedding album में बहुत ही ज़्यादा काम में आती है, इसलिए मैंने आपको अलग से बताया है क्योंकि हम जब बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा यूज़ लेंगे। बस क्या करेंगे उस समय जो आपका जो कलर की ओपेसिटी है वो थोड़ी सी ज़्यादा ले लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए तो ये काफ़ी अच्छी डिज़ाइन देखिए आपके सामने उभर कर आ रही है, बहुत ही अच्छी डिज़ाइन आपके सामने उभर कर आ रही है इस तरह से। तो इस तरह से जो है आप मैनेज करके बहुत अच्छी डिजाइनिंग ले सकते हैं। और इस डिजाइनिंग को लेने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आप इमेज डालना चाहते हैं इसके ऊपर, तो इमेज भी आप सिंपल डाल सकते हैं, बहुत ही आसान है। मान लीजिए कोई इमेज, ये वाली इमेज में लेकर चलता हूँ, लेकिन उससे पहले क्या करते हैं हम इसको कंट्रोल एल जेड करके इसके सारे इफेक्ट हटा देते हैं और इस पर क्लिक करते हैं और इसको उस पर उठाकर सिंपली क्या करना है, लेकर चलना है इस तरह से। और आपको क्या करना है, कंट्रोल टी की सहायता से इसको बहुत ही फुल साइज में इस तरह से दे देना है।
इस तरह से आपको इसको दे देना है। और इस तरह से साइज़ देने के बाद में क्या करना होगा, आपको इस लेयर वाले पर क्लिक करना है और आपको एंटर दे दीजिए सबसे पहले, और उसको आपको क्या करना है, क्रिएट क्लिपिंग मास्क का यूज़ करना है। मैंने टेक्स्ट पर तो बताया था क्लिपिंग मास्क, और इस तरह से हम इमेज पर भी क्लिपिंग मास्क का यूज़ लेते हैं और इस तरह से आप इसको मैनेज कर सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से। कंट्रोल टी करके आप इसको और भी ज़्यादा अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। और इस तरह की इमेज जो है आप देख रहे होंगे कि बहुत ही ज़्यादा हम यूज़ में लेते हैं, बनाते हैं तब हार्ट वगैरह की इमेज है तो बहुत ही ज़्यादा हम यूज़ लेते हैं। इसको थोड़ा सा बड़ा और करता हूँ मैं ताकि अच्छा दिखे। इस तरह की इमेजें हम बहुत ज़्यादा यूज़ लेते हैं अपने जो है wedding album के अंदर, और बहुत सी ही ज़्यादा हमें बहुत आवश्यकता पड़ती है, इसलिए इस तरह की मैंने बनाकर एक बताई है आपको। इस तरह से आप इमेज तो इसमें ऐड कर ही सकते हैं, उसके अलावा और क्या इफेक्ट दे सकते हैं। कंट्रोल एन प्रेस करके नई फाइल और ले लेते हैं और कंट्रोल प्लस कर लेते हैं, और यहाँ पर भी एक और जो है दिल का जो है इमेज हम ले लेते हैं और इस तरह से मैं एक बड़ा वाला मैं बना देता हूँ इस तरह से। और देखिए सेम जो है जो हार्ट है हमारे सामने अभी तैयार हुआ है, और इसको ऊपर लेकर चलिए। उसके बाद में क्या करना है, यहाँ पर सिंपली आपको क्या है ब्लाइंडिंग ऑप्शन पर जाना है। ब्लाइंडिंग ऑप्शन के ऊपर जाने के बाद हम अब इसमें काउंटर देकर और डिजाइनिंग, बेहतर डिजाइनिंग तैयार कर सकते हैं। Inner shadow पर ही हमें चलना है। Inner shadow के बाद में जाने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ से इसकी डिस्टेंस वगैरह और इसकी ओपेसिटी वगैरह वो फुल ले लीजिए एक बार के लिए। और यहाँ से अब देखिए इसकी डिस्टेंस वगैरह को आप मैनेज कीजिए और तो आपको बहुत ही अच्छी आकृतियाँ जो है मिल निकल कर आएगी। और आप देखिए सारे के सारे ऑप्शन मैं आपको यहाँ पर सिर्फ एक एग्जांपल देकर बता रहा हूँ, क्योंकि सारे ऑप्शन मैं यहाँ पर नहीं बता सकता, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबे लंबे हो जाते हैं और आप देखोगे तो बोर हो जाओगे फिर इस तरह से। तो अब देखिए इस तरह से आप डिजाइनिंग तैयार कर सकते हैं और यहाँ से काउंटर्स देखिए बहुत ही अच्छी अच्छी डिजाइनिंग आप बना सकते हैं। देखिए इस तरह से, चलिए ये वाली मुझे अच्छी लगी तो ये वाली मैं रहने देने वाला हूँ। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जैसे देखिए कि outer glow and inner glow, इसको भी आपको ही देखकर देखना है क्योंकि बहुत ही अच्छी इफेक्ट इनसे तैयार होती है। चलिए इस पर भी फटाफट से देख लेते हैं। तो इस तरह से देखिए आपके सामने इसको नॉर्मल करना है। कभी-कभी कहा था कि मोड बाय डिफ़ॉल्ट होता है तो आप उसको नॉर्मल करके उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। उस पर चूंकि जो है पहले से इफेक्ट लगा हुआ है तो आप यहाँ से जो है इसकी स्प्रेड वगैरह को देख सकते हैं और इस पर बेहतरीन डिजाइन डालने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन ये न्यू फाइल पर ही वर्क करेगा आप। और एक डिजाइन देखिए ये वाली तैयार हो गई। उसके बाद कंट्रोल एन करते हैं और एक बार जो है Inner Glow और outer glow का भी यूज़ देख लेते हैं और इसको बड़ा कर देते हैं और इस पर भी एक हार्ट जो है हम शेप टूल की सहायता से हम बना सकते हैं। शेप टूल की सहायता से बनाने के लिए अब यहाँ पर सिंपली हम इस तरह से ड्रैग करेंगे और अब वापस ब्लाइंडिंग ऑप्शन का हम यूज़ करेंगे। ब्लाइंडिंग ऑप्शन के लिए इस बार जो हम यूज़ करेंगे वो Inner Glow नहीं करेंगे, इस बार हम करेंगे Inner Glow करेंगे, सॉरी inner shadow नहीं करेंगे। Inner Glow का यूज़ देखिए इस तरह से आप यहाँ से ओपेसिटी वगैरह पहले मोड नॉर्मल कर लेता हूँ क्योंकि पता नहीं अभी वर्क करेगा कि नहीं करेगा। और यहाँ से इस तरह से आप इसकी जो है नॉइस वगैरह मैनेज कर सकते हैं। यहाँ से आपको जो है बहुत सारे देखिए इस तरह से डिजाइनिंग तैयार कर सकते हैं, इस तरह के दिल वगैरह हार्ट वगैरह बना सकते हैं, इस तरह के डिजाइनिंग बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन डिजाइनिंग आप दे सकते हैं। उसके अलावा आप देखिए यहाँ से ओपेसिटी वगैरह तो मैनेज कर ही सकते हैं इसकी। उसके अलावा यहाँ से देखिए नॉइस वगैरह आप देखिए नॉइस में भी इफेक्ट पड़ रहा है, आप ध्यान से देखिएगा इस तरह से। और यहाँ से आप सेंटर में रखेंगे तो क्या होगा कि जो सेंटर वाला कलर है वो आपको दिखाई देगा। इनमें से जो आपका अभी ग्रेडियंट लिया उनमें सेंटर वाला कलर दिखाई देगा और इस तरह से आपका जो इसमें जो सबसे ज़्यादा कलर है वो आपको दिखाई देगा। यहाँ से आप साइज़ को मैनेज कर सकते हैं। इस तरह से देखिए बहुत बारीकी से इसकी डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। इतनी अच्छी डिज़ाइन है देखिए लग रही है, बहुत ही अच्छी लग रही है मुझे भी ये डिज़ाइन। और इस तरह से आप बहुत ही ज़्यादा डिजाइनिंग दे सकते हैं। देखिए डिज़ाइन आपको खुद को तैयार करनी सीखनी होगी, सब पर क्लिक करके आप खुद बना सकते हैं, बेहतर से बेहतर डिजाइनिंग इसमें कर सकते हैं। इस तरह से, इस तरह से देखिए बहुत सारे काउंटर पर बहुत सारी जो है डिजाइनिंग मुझे देखने को मिल रही है इस तरह से, और इस तरह से बहुत सारी डिजाइन डिजाइनिंग देखने को मुझे मिल रही है। इस तरह से आप भी कई बेहतरीन बेहतरीन डिजाइनिंग जो है इसे तैयार कर सकते हैं, बना सकते हैं। और फ्रेम वगैरह भी इसी तरह से आपको बनाना है, बस आपको शेप टूल में जाकर आपको क्या कर लेना है, फ्रेम वाले सिलेक्ट करनी है। मेरा मतलब है कि रेक्टेंगल आपको सिलेक्ट करना है और वहीं ब्लाइंडिंग ऑप्शन का इस पर यूज करना है। उसके बाद में हम outer glow को देखते हैं, इसको हटा दीजिए। और अब outer glow के ऊपर हम इफेक्ट डालकर देखते हैं तो outer glow क्या करेगा, ये बाहर की तरफ इसके ऊपर डिजाइन डालेगा, वो अंदर की तरफ डाल रहा था, ये बाहर की तरफ डालेगा। मोड नॉर्मल कर लीजिए, ये देखिए मेरे मान नॉर्मल। और यहाँ से आप ग्रेडियंट वगैरह देखिए इस तरह से जब आप यूज़ लेंगे बहुत सारे ग्रेडियंट, ये मान लीजिए वाला मैं ले लेता हूँ। और इस तरह से आप जब ग्रेडियंट यूज़ लेंगे तो आपके सामने बहुत सारी बाहर की तरफ निकलती हुई डिजाइन, सॉरी सॉरी सॉरी, इसमें क्या हो रहा है कि ये जो है वर्क कर रहा है, लेकिन वर्क जो है नॉर्मल मोड पर करेगा। तो यहाँ पर जो आपका जो ग्रेडियंट टूल है, जब आप साइज को चेंज करेंगे या फिर इसकी स्प्रेड को चेंज करेंगे तब आपको इफेक्ट दिखाई देगा। तो आप जो अभी इफेक्ट इस पर देख रहे हैं वो बाहर की तरफ दिखाई दे रहा है, जो फ्रेमिंग वगैरह आ रही है वो बाहर की तरफ आ रही है, अंदर की तरफ नहीं आ रही है। फ्रेमिंग वगैरह इसके अंदर अंदर की तरफ आ रही है, बाहर की तरफ नहीं आ रही इस तरह से। और आप यहाँ से काउंटर्स वगैरह जो है ऐड कर सकते हैं इस तरह से, इस तरह से बहुत अच्छी अच्छी डिजाइनिंग आप देखकर देख सकते हैं और बहुत खुद आप जो है अच्छी डिजाइनिंग क्रिएट कर सकते हैं। फिलहाल मुझे यही नॉर्मली रहने देता हूँ। और यहाँ से आप देखिए सॉफ्टन वगैरह हार्डनेस वगैरह भी देख सकते हैं। और यहाँ से देखिए इस तरह से स्प्रेड को जो है आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। और यहाँ से और ग्रेडियंट वगैरह तिरंगे के साइज का लेना चाहते हैं, किसी शहीद को जो है समर्पित करने वाली जो इमेजेस हमें बनानी होती है वो आप बना सकते हैं। इस तरह से बहुत सारी डिजाइनिंग आप इससे तैयार कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा और बहुत अच्छी डिज़ाइन आपने तैयार करना सीखी होगी। देखिए इस वीडियो में मैंने आपको बेसिक तैयार करना बताया है wedding album का। ये तो बहुत ही नॉर्मल है, जब एडवांस लेवल में चलेंगे तो वो एल्बम बनाना बहुत ही बड़ा है। ये इतनी सी डिजाइनिंग को लेकर आप एल्बम बनाने मत बैठ जाना कि हम सीख गए। देखिए बहुत ज़्यादा एडवांस है भी तो इसमें बॉक्सेस बनाना, पीछे का बैकग्राउंड डिसाइड करना, उस पर जो है बॉर्डर्स वगैरह देना, बॉर्डर्स की डिजाइनिंग वगैरह देना, उसमें फ्लावर्स वगैरह को मैनेज करना और उसमें बहुत सारे जो है एल्बम्स की साइज रिसाइज के लिए देखना पड़ता है। बहुत ही इमेज को कहाँ पर कौन सी इमेज को बड़ा लेकर किस कौन सी इमेज उसके पास में लगानी होती है, वो थोड़ा बेसिक तैयार करते हुए चलेंगे, उसके बाद में एडवांस में नॉर्मली आपको समझा दूंगा बहुत ही आसानी से। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, किसी नई जानकारी के साथ। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय दोस्तों।